है गाइस इस अमन एंड यू वाचिंग दी लेडिस एपिसोड ऑफ टेक स्वामी और आज मैं आपको यहाँ पे चोटा सा कंपेरिजन देने वाला हूं नए रियल्मी एक्स टी और पुराने रियल्मी एक्स के साथ यहाँ पास रियल्मी एक्स है मैं इसको बहुत देर से यू है वो एक alternative device है अगर आपको कुछ चीज यह उसकी पसंद है तो आप वो ले सकते हैं अगर आपको ज़्यादा यह अच्छा लगे तो आप यह ले सकते हैं मैं बिल्कुल भी नहीं होगा कि अगर एक्स के आप यूजर हो तो आप एक्स टी पे shift करो क्योंकि यह अभी भी भी बहुत सारे features ऐसे हैं जो कि X को जादा बढ़िया बनाता है और बहुत सारे features ऐसे हैं जो कि XT को जादा बढ़िया बना रहा है चलो बात करते हैं इन दोनों के बारे में और कल के बार में बता दूए एक बहुत ही बड़ी unboxing आने माली है तो उसका wait करो और आपको देखके जहर को वो वीडियो डिल जाएगी तो यहां पर realme XT और X के साथ चुड़ करते हैं अब यहां पर realme X में आपको totally एक bezel-less concept देखने को मिला था जो कि काफी सुन्दर लगता था और यहां पर को notch जैसी चीज यहां पर बिलकुल भी नहीं देखने को मिलती थी और यह immersive एक है Gorilla Glass 5 की production भी थी अब मैं बात करता हूँ यहां पर realme XT की तो यहां पर इन्हों ने सबसे बड़ा change किया है कि display के अंदर इन्हों ने यह जो immersive experience था full screen का यह खतम कर दिया है यहां पर यह लिक रहा है यहां पर हिचके चार्ट तो हो रही है कि अर ऐसा क्यों हुआ है अब यहां पर कॉस कटिंग गई है थोड़ी सी पॉप अप कैमरा को यहां पर निकाल दिया गया है तांकि यहां पर कॉस कट की जा सके क्योंकि यहां पर realme XT में हमें glass back निकले हूं मिल रही है यहां पर plastic back यहां पर glass back है बहुत बड़ा फरक है XT में यहां पर build quality में बहुत जाना फरक आया है अब dewdrop के साथ बदा दू वही AMOLED display है तो आपको यहां पर display quality में कोई भी फरक देखने को नहीं मिलेगा दोनों में ही यहां पर display ऐसा है आपको display बहुत अच्छे colors देगी बहुत बढ़ जाते हैं तो यहां पर dewdrop notch जो लगाई गई है मेरे सब जब कॉस कटिंग इसलिए की है क्योंकि pop-up mechanism धुरू सा महेंगा पड़ता है और इसका price इंडिया में जब यह phone launch हो जाएगा तो इसका जो price होगा वो काफी कम होने वाला मेरे को लगत सिमिलर ही होगा X के साथ जादा म जान दिया है तो यहां पर मैं glass back के लिए इतना सा compromise कर सकता हूं कि यहां पर dewdrop notch आजाए बट अगर आप Realme X user हो और या फिर आप नहीं हो तो अब आपको decide करना अगर आप नया phone लेना है कि आपको dewdrop जादा पसंद है या फिर आपको यह full experience जो की display का मिलता वह जाला पसंद और pop-up camera अब performance की तरफ चलते तो performance में आपको बहुत बड़ा वाला difference देखने को नहीं मिलेगा आपको Realme X में Snapdragon 710 देखने को मिला था और यहां पर Realme XT में Snapdragon 712 देखने को मिल रहा है अब यहां पर upgrade कहने को on paper जरूर है यह 2.2 GHz है वो 2.3 GHz है पर यहां पर जब आप real life note करो गए यार दोनों यहां पर processor दोनों snappy हैं बिल्कु सेमिलर snappy हैं दोनों और यहां पर आपको speed test में मैंने काफी देखा है कि Snapdragon 710 और 712 में बहुत जादा वाला अंतर नहीं है और इवन कि मैंने जब यह phone Vivo Z1 Pro के साथ speed test किया था Z1 Pro जो है वो Snapdragon 712 के साथ आता है दोनों ही phone equally perform करते हैं चाहे वो PUBG के बार मैं बात करूँ चाहे gaming कोई भी gaming करनी हो general task करने हो दोनों एक जैसा perform करते हैं कहीं ना कहीं Snapdragon 712 में 2-4 apps जो हैं वो 1-2 second पहले खुल जाती है उससे जादा को फरक नहीं बढ़ने वाला real life में आपको notice ह नहीं होगा कि 710 और 712 में फरक क्या है भाई दोनों similar से processor है फरक यहां पर बढ़ेगा आपको realme X जो है वो base variant जो आता है वो 4GB 128GB है बढ़ यहां पर जो realme XT है उसका जो base variant है वो है यहां पर 4GB और 64GB यानि कि storage इसके अंदर double देखने को मल जाती है बढ़ फरक यह है X के अंदर dedicated SD card slot देखने हो नहीं मिलता hybrid SIM slot देखने हो नहीं मिलता यानि कि SD card लगा ही नहीं सकते है realme XT में हमें dedicated SD card slot मिल रहा है यानि कि 2 SIM के साथ 1 SD card भी लगा सकते है तो यह एक advantage है और दोनों में UFS 2.1 है आपको storage speed दोनों की fast मिल रही है बढ़ वहां पर SD card लगा सकते हो बहुत बड़ा change है realme X में dual cameras मिल रहे थे 48 Megapixel का setup साथ 5 Megapixel का depth camera देखने को मिलता है इसमें pop-up camera में 16 Megapixel का front camera देखने को मिल साथ है अब pop-up camera तो यहां पे हटा के due drop आई है तो वह वाला camera जो है वो यह similar 16 Megapixel कही है बट जो changes आई है वो back camera में आई है अब back camera जो realme XT में मिल sensor एक macro lens और एक portrait lens मेरे को बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगा यह realme 5 pro वाला combination आप बिल्कुल भी नहीं लेकर आना चाहिए था 64 बहुत यह अच्छा sensor है बहुत बढ़िया photos कीचेगा low light भी अच्छी करेगा बट यहां पर at least तो macro lens की जगा टेली photo देते तो लोग बहुत हम जादा उसको यूज नहीं करने वाले frequently बट टेली photo होता हो तो काफी जादा यूज होता तो यहां पर मेरे को नहीं लगता है और मजा इतना आया बट अगर मैं बात करो standard photography की 64 megapixel वर्सेस 48 megapixel मैंने अभी recently यार unboxing में मैंने थोड़े से यहां पर देखे हैं जो और यहां पर comparison किये गए है 48 megapixel वर्सेस वो 64 megapixel सामसंग वर्सेस सोनी का सेंसर बहुत similar kind of photos देखने को मिल रही है हलकी फुलकी यह से कह सकते कि 64 megapixel वाले जो camera उसको थोड़ा से जूम जादा करेंगे तो कुलूज कम होगी quality बट बहुत similar kind of result देखने को मिल रहे है तो वो Samsung sensor है 64 megapixel और यह ज similar photos आ रही है इवन कि night में दोनों अच्छे काम करता है और night में भी similar kind of photos देखने हो मिल रहे है और selfies तो even कि similar आएंगी ही क्योंकि similar सा यहां पर sensor लगा हुआ है एक और यहां मैं फरक देखने को मिलेगा वो है battery इसके अंदर guys इसमें 3765 mh के battery मिलती है Wook 3.0 यानि कि 20 watt charger के साथ USB Type-C के साथ जो कि amazing चीज़ है यार Wook 3.0 का कमाल ही है मतलब इस price point पर इससे fast charging आपको नहीं मिलेगी और यहां पर आपको XT के अंदर battery backup जाला मिल रहा है 4000 mh का यानि कि आपको थोड़ा बहुत यहां पर बैटरी थोड़ा सा जाधा रहेगा बहुत जाला अंतर तो नहीं है बढ़ थोड़ा ज़रूर यहां पर डालेगी आपको battery backup यहां पर थोड़ा सा जाधा मिलने वाला है XT में तो यहां पर वहां पर भी 3.0 ही है सबने 20W के charging है तो वहां पर आपको attention नहीं है USB Type-C मिल रहा है बढ़ थोड़ा सा battery backup जाधा रहने वाला है और दोनों phones में color OS 6 दे बता दू उससे पहले बता दू भाई आपके पास X है तो बिल्कुल मत सोचना है XT के लेने के लिए एक बहुत similar सा phone है बढ़े यहां पर अगर आप एक नया phone लेने की सोच रहे हो दोनों phones में से X लें की XT लें तो आपको यह चीज़ देखनी है कि यार यहां पर आपको ए पर यहां पर अगर मैं बात करूँ हम से क्या जाएगा तो आपको यह की मिल जाएगा बागी यह है यही है सारे कैसा अप वो आपको समझा गई होगी आपको कौन सा फोल लेना है आप मेरे को बता हो आपकी क्या चोईस है नीचे comment section में आपको मैं मिलता हूँ next episode में तब तक अपना अपने अपने शानवाल के रखे कहयाल की smiling and always take care guys love you and keep supporting यार बबाई